बिस्मिल्लायरह्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम किचन शेफ्स मैं साथ वनीबा रह्मान वेलकम तो मैं चैनल कोकिंग इस मैं पैशन आज एक और जबरदसी दावत स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूं आप लोगों के लिए जिंगा बिर्यानी की और आप देख सकते हैं कितना कलरफुल और मज़ेदार लग रहा है यह टेस्पनी बहुत अच्छा था जटपड बन जाती है इंग्रीडियंस बता देती हूं आप लोगों को पहले एक कीलो जिंगा है हमारे पास वश हुआ होँ इसकी रग रिमूफ कर दी है और फिर एक कीलो है तीन मीडियम साइस के टमाटर है जिसे मैंने ब्लैंड करेके प्योरे बना लिया है साथी मैंने ले लिया था एक पाउ दही जिसे मैंने फोर्क के हल्फस अच्छे से विस्क कर लिया था दो बड़ी अलाइची, वन टेबल स्पून जीरा, कुछ दाने हमने लॉंग के लिए हैं, वन टी स्पून काले मिर्च, दो दार्चिनी के स्टेक्स, बादियान का फूल, अलाइची पाउडर यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर, आप चाहें तो सापत अलाइची भी डाल स हरी मिर्च को पेस्ट बनाला दा, कुछ थो डाल मिर्च, नमक तीस्पून हल्दी, वन टेबल स्पून धन्या पाउडर, रवन टेबल स्पून जीरा पाउडर, गाल्ड़ ऑ वह хорошा यही है, जिन्जर कारम पेस्ट फट्स लाइची में तो यहाँ मैंने एक स्टाहर हसीप, को गर्ण कर लिया था और इसमें मैंने साबुत गरम मसाले कर लिया है है तो इसे डालने के बाद हम इसे 1-2 दोफाफ जालेंगे और थोड़ ज्वरस कर ड़ ऐा लेंगे जब इसमें से ऊच्छी-सी हुश्पू आने लगी तो हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली पेस्ट सबसे पहले अच्छा अगर ग्रीन चिलिया की प्रॉपर ग्राइंड ना हो न उसमें कुछ थोड़े बहुत बड़े पीसिस रह जैसे के मेरी रह गए तो कोई इशू की बात नहीं है कोई मसला नहीं है आप चाहे तो दुबारा जला भी सकते हैं और आप चाहे अब हम इसे एक दफा अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे इतना कुप करेंगे के जिंगा अपना पानी छोड़ दे इट विल टेक फॉर अबाउट फाइव मिनेट और इसे धकन लगाए बगार अभी कुप करना है तो यहां देखिए पांच मिनट गुजर चुके थे यह जिंगे ने कितना सारा पानी छोड़ दिया है अब हमें इसे इतना कुप करना है कि जिंगे का पानी एवापरेट हो जाए तो प्लीज लिड मत लगाएगा हाई फ्लेम पर इसे बीच वीच में हाँ चलाते हुए फ्राय करते रहिएगा तो यह देखिए पानी हो चुका है जिंगे का कलर अभी काफी चेंज हो चुका है काफी हद तक इस पे गोल्डन शेड आ गया था तो यहां मैंने डाल लिया है इसमें टोमैटो प्योरे और उसी के साथ हम डाल देंगे तमाम मसाले जो स्पाइसिस मैंने दिखाए थे ना शुरू में वह सारे स्पाइसिस हम इ तो किसी भी सालन में या विर्यानी में उसकी स्मेल बहुत प्रॉमिनंट पता चलती है और वह सालन का टेस्ट खराब करती है तो इस वेरी इंपॉर्टन वेरी नैसेसरी कि आप कच्छा पन टमाटर का प्यास का अच्छे से खतम कर लें तो यहां देखिए मैं 5-7 मिनट बहुना गया है इस स्टेज पर मैं डालूंगी दही डालने के बाद हम इसे एक दफ़ा अच्छे से चला लेंगे और दही भी पानी छोड़ेगा तो यहां पर देखिए दही डालने के बाद 2-3 मिनट हमने इसे कुक किया था और दन हमने इसमें तलीवी प्यास शामिल कर द दाल देंगे धनिया और हरी मिर्चे हमें प्यास को इसलिए नहीं कराना है क्योंकि अगर प्यास इसमें थाबुत आ भी रहे है तो कोई प्रॉबलम नहीं है हमें इसको बिल्कुल मैश नहीं करना है इस परफेक्ट ठीक है तो अब हम इसमें सोया भी शामिल कर रहे हैं और एक दफ़ा अच्छे से चला लेंगे और फॉर अबाओ टू टू थ्री मिनट्स हमें इससे लिड लगा कर कोखोने देंगे ताके धनिया और सोया और हरी मिर्चे इनकी खुश्बू अच्छे से इंफ्यूजड हो जाए सालन के अंदर तो यहां पर दो सती मिनट हो गया था यह देखे लिड हटाया और बड़ी जबरदसी खुश्बू इस वक्त आ रही थी बहुत मज़े की और आप चाहें तो यह ऐसे सालन भी नान के साथ सर्फ कर सकते हैं बहुत ही परफेक्ट सालन दयार हुआ था मसाला बहुत जबरदस दयार हुआ था अब इसमें सिर्फ ला आप चाहें तो रेसिपी में पौदीन आप भी डाल सकते हैं जूलियन कट कीवी अतरक भी डाल सकते हैं इस अब टो यूबर मैंने हाप पर सिफ घनिया यूज किया था चावल बॉइल करना में बहुत सी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ के बिल्यान का चावल किस तरह से बॉइल करती हूँ और अगर आप मेरे मैथट से चावल बॉइल करेंगे तो ट्रस्ट मी चावल बिलकुल खिले खिले रहेंगे अलग अलग रहेंगे और चावलों पे भी बहुत खुबसूरा सा कलर भी होगा प्लस उसमें खुश्जबू होगी और व जुम्मे वाले तिन बिर्यानी बना रहे हो या किसी दावत बना रहे हो तो प्लीज उस प्रोसेस को जो है वो देखकर और बिलकुल वैसे बनाएगे यफीन कीचिए आपकी फैमली आके घरवालों को ये प्रोसेस इस प्रोसेस से बनाए गई गई बिर्यानी बहुत पसंद आएगी हमने चावलो की कर लियारिंग पहले डाल लिया धा जेंगा फिर हमने डाले चावल और फेर दाले ये तलीवी प्याज बेरिंग के लिए आधर कीलों प्यास जो है वह Aa मेरे ब्राउन करके रख ली लियरिंग के लिये डूबारा लेयर करूंगी लासमिजारदे का रं कलर बहुत खुबसूरत आता है प्लस चावल टूटते नहीं है थर्ट चावल गिंजे हुए नहीं होते यानि मसाला जो है वो अच्छे से जो सहर चावल में इविनली स्प्रैड हो जाता है तो यह फाइनल लुक मैं आप लोगों के साथ शेर करती हूँ मज़िदार सी जिंगा बिर्यानी का आई होप की रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगी जरूर ड्राइ कीजेगा आप लोगों के घरवालों को आप लोगों को जरूर पसंद आएगी अगर यह रेसिपी पसंद आदी है तो लाइक कीजे शेर कीजे कमेंट करके अपना वियूज बताईए आगर नए है तो सबस्क्राइब कीज़े अपना खयार रखिए अमान अल्ला